टीएनपीएल का सेवनटीन्थ मैच जो एक तरफा मैं आपको विनर भी बताने वाला हूं, और साथ ही साथ अभी तक टीएनपीएल के जितने भी मैचेस हुए हैं सबसे अच्छी प्रेडिक्शंस और टीम किसकी रही? बिल्कुल सही, Fantasy Counsel की रही। और अभी तक सारे टीएनपीएल के मैचेस में एक्यूरेट प्रेडिक्शंस के साथ बहुत सारी जीत हम पक्की कर चुके हैं। तो सत्रहवें मैच का भी कुछ यही इरादा है। मैच होने वाला है iDream Tiruppur Tamizhans versus एक ऐसी टीम जो बिल्कुल नहीं चल पा रही है, त्रिची। और ये आज तक मुझे नहीं समझ आया मकसद क्या है B A one one S Y बोलने का, इसलिए मैं ट्रिची बोलता हूं इसको। तो ये मैच जो होने वाला है S C F cricket ground Salem में खेला जाएगा। बढ़िया मैच होगा क्योंकि इस मैच में इस बार पहली बार अपर हैंड किसका रहेगा? आई ड्रीम का। तो समझ गए ना हमें क्या करना है इस मैच में, किसको जिताना है, किसकी टीम बनानी है और कैसे अपनी टीम को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लेना है कि भैया हम तो मैच से पहले ही जीत जाए। क्लियर कट, आगे चलते हैं। चैनल पर नए आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो तो सबसे पहले एक अपने हाथों से एक शुभ नेक काम कर दें, चैनल को करें सब्सक्राइब, बेल आइकन को करें प्रेस, क्योंकि पूरा टीएनपीएल मैं वीडियो में कवर कर रहा हूं और मैं ही हूं जो पूरा का पूरा कवर कर रहा हूं आप लोगों के लिए, लेकिन किसके साथ? एक्यूरेट प्रेडिक्शंस के साथ और अनबीटन टीम्स के साथ। तो बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि आपको डेली यहाँ पे वीडियोज मिलते रहे। और एक मिलियन का सफर अभी आने वाला है, तो आप सब्सक्राइब करेंगे तो उस सफर पे हम जल्दी पहुंचेंगे, मंजिल जल्दी मिल जाएगी। टीम मेरे ऊपर छोड़ दो, सब्सक्राइब करना अपने ऊपर छोड़ दो, बस ये दो चीज़ है। और साथ ही साथ वीडियो को भी लाइक कर दो क्योंकि जो लाइक करता है वो ज़्यादातर जीतता ही है। और हाँ, टीएनपीएल में क्या होता है ना, इंपैक्ट प्लेयर का रूल है, आप लोगों को पता ही होगा। एक नया प्लेयर आ जाता है, कभी भी आ जाता है, बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती है। तो उस केस में क्या करोगे? उस केस में आपको करना है आसान सा एक और काम, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाला हुआ है, वहां से सीधा लैंड करोगे हमारे Fantasy Counsel के टेलीग्राम चैनल पे। ये ज्वाइन करना मैंडेटरी है, ये आपको हर हाल में ज्वाइन जरूर करना है ताकि आपको फाइनल टीम भी मिल सके। और अब से देखो क्वालिफायर्स के, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के एक एक दो दो मैच सब टीम्स अपना खेल चुकी हैं, पिक्चर क्लियर हो गई है, स्ट्रेटेजी क्लियर हो गई है, तो वो भी मैं टेलीग्राम पे कवर करने वाला हूं, उसके लिए भी आप ज्वाइन करके बैठ जाओ। चलो आप देखते हैं आज कौन रन मारने वाला है, कौन फ्लॉप होने वाला है, कौन आज ज्यादा परफॉर्म करेगा, ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन किसे बनाना है, स्मॉल लीग की मेरी टीम और इनके stats. I dream Radhakrishnan, Tushar Raheja, Tushar Raheja ने पिछले मैच में अच्छी बैटिंग करी थी और यही इनके ओपनर रहने वाले हैं। फिर आते बालाचंद्र अनिरुद्ध, राजेंद्रन विवेक, एन एस चतुर्वेद, विजय शंकर, साई किशोर, अजीत राम, भुवनेश्वरन, पेरियासामी और करुप्पु स्वामी। भुवनेश्वरन ने पिछले मैच में बढ़िया विकेट लिए थे, लेकिन हमारा जो फैंटेसी काउंसिल की प्लेयर था पिछले मैच में वो था पेरियासामी। पेरियासामी ने दो विकेट भी लिए थे और एक कैच भी ली थी और इकोनॉमी के भी पॉइंट्स दिए थे, जिस वजह से मैं सारे कॉन्टेस्ट वन साइडेड जीत गया था। आपको भी यही करना है। अब मैं आपको बताता हूं इनकी स्ट्रेटेजी। ये दोनों आपको पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। सेम पावर प्ले से लेके मिडल ओवर से लेके डेथ तक आपको साई किशोर एक ओवर, दो मिडल ओवर में और एक डेथ का ओवर, अपने चार का ऐसा करेंगे। विजय शंकर सिर्फ पावर प्ले और मिडल ओवर्स में आएंगे, डेथ का ओवर इनको नहीं दिया जाएगा। बाकी ये ही बॉलर रहने वाले हैं, एक आधा ओवर इधर उधर से करवा लिया जाएगा। राधाकृष्णन ने पिछले मैच में मारे चौंतीस, हेड टू हेड में इनके तीन मैच है, एक सौ चालीस रन है और बयासी का रिकॉर्ड, हाईएस्ट रिकॉर्ड है।
तुषार रहेजा पिछले मैच में अच्छी बैटिंग करी, उनचास रन मारे। वेन्यू पे इन्होंने चार मैच खेले हुए हैं, तिहत्तर रन भी हैं इनके, और दो मैच में इनके टोटल इक्यावन रन है हेड टू हेड में, जिसमें बयालीस की एक पारी भी शुमार है। बालाचंद्र अनिरुद्ध ये इक्कीस अट्ठाईस तैंतीस छियालीस चालीस लगातार परफॉर्म तो कर रहे हैं, लेकिन कोई भी इनिंग को बड़ा नहीं बना पा रहे हैं, मतलब पचास में तब्दील नहीं कर पाए हैं ये अभी तक। फिर आते हैं आर विवेक, इक्कीस छब्बीस छह, बॉलिंग इनसे कराई नहीं जा रही है। एन एस चतुर्वेद की तो पिछले मैच में बैटिंग नहीं आई और उससे पहले बैटिंग आती थी तो ये चल नहीं पाए। उसके बाद आते हैं विजय शंकर, जिन्हें पिछले मैच में बैटिंग नहीं मिली क्योंकि मैच इन्होंने जल्दी कवर कर लिया था, इकतालीस रन खाए, विकेट नहीं मिला। पहले मैच में तो इन्होंने तीन विकेट लिए थे, उसके बाद ये विकेट नहीं ले पाए। साई किशोर छह मैच में चार ही विकेट ले पाए हैं सामने वाली टीम के अगेंस्ट, लेकिन आज ये आंकड़े बदल जाएंगे। पिछले मैच में इन्हें एक मिला, आज मैं मान के चल रहा हूं कम से कम दो विकेट इनके रहने चाहिए। अजीत राम पिछले पांच टी ट्वेंटी में चार ही विकेट ले पाए हैं, पांच मैच में पांच विकेट हैं, और ये दो इन्होंने जब लिए थे जब मैंने इनको अपनी टीम में लिया था, और अजीत राम भी आज विकेट लेने वाले एक स्ट्रॉन्ग कंटेंडर हैं। भुवनेश्वरन पंजा खोल के आए पिछले मैच में, कॉन्फिडेंस बहुत हाई है। वहीं बात करूं मैं पेरियासामी की, जैसा कि मैंने आपको बताया नौ रन देके दो विकेट, वही वाली बात आ गई जो मैं आपको बता रहा था, इकोनॉमी के भी पॉइंट्स थे, मुझे याद है ये मैच। और करुप्पा स्वामी, इनकी तो बॉलिंग नहीं आई, बैटिंग नहीं आई। वही करते हैं ट्रिची की बात, ये टीम बहुत बैकफुट पे चल रही है, इनके बस एक ही बंदा चल रहा है, गंगा श्रीधर राजू। हालांकि पिछले मैच में फरारियो ने जीरो रन मारे थे, लेकिन दो विकेट भी लेके चला गया था। Akshay Srinivasan opening pair change कर दिया है, जफर जमाल को इन्होंने नीचे भेजना शुरू कर दिया है। ईश्वरन, मणि भारती, एस पी विनोद, राजकुमार, एंथनी दास, के मनीष, सिलामरासन और अलेक्जेंडर। के मनीष का इन्होंने दोबारा से एडिशन किया है, दोबारा से टीम में लेके आए हैं और बढ़िया चल रही है ये। मतलब अगर ये टीम एक साथ क्लिक कर गई ना तो ये बहुत फायदा निकाल सकते हैं। पिछली बार तो लाइका के कुछ अलग ही प्लान्स थे इनके अगेंस्ट, इनकी बैटिंग ज़्यादा अच्छी नहीं रही, बॉलिंग कंपैरेटिवली फिर भी ठीक थी। अब इनके स्टैट्स मैं आपको बता देता हूं। देखो गंगा श्रीधर राजू अट्ठावन छः अड़तालीस अट्ठाईस फोर्टी नाइन अभी तक चल रहा है, हो सकता है आज के मैच में फ्लॉप हो जाए। अक्षय श्रीनिवासन लास्ट पांच टी ट्वेंटी में जीरो रन जीरो विकेट। फिर आती है बारी मनी भारती की, जीरो चालीस दो पच्चीस पैंतीस, इस तरीके से चल रहा है इनका टूर्नामेंट। डेरिल फरारो मैंने आपको बताया जीरो रन मारते और दो विकेट भी लिए थे, सब याद रखता हूं मैं सारे मैचेस। एस पी विनोद पिछले मैच में बड़ा धाकड़ स्कोर था इनका, एक रन का। उसके बाद आते हैं राजकुमार, जिन्होंने इकतीस रन तो मारे पर इन्हें विकेट नहीं मिला, और ये बैटिंग अच्छी कर रहे हैं, बॉलिंग इनकी बहुत खराब हो रही है। एंथनी दास नौ रन बारह रन, विकेट मिल ही नहीं रहा इनको, एक बार एक विकेट मिला था। और ये जो मैच आप देख रहे हो तीन विकेट वाला, ये पहले का, ये इस टी एन पी एल का नहीं है। के मोनिश पिछले पांच टी ट्वेंटी में एक विकेट दो विकेट जीरो जीरो वन, ऐसा चल रहा है के मोनिश का टूर्नामेंट। उसके बाद आते हैं सिलाम रासन, जो कभी भी विकेटलेस नहीं जाते, एक मैच को अगर मैं छोड़ दूं हर मैच में आर सिलाम रासन विकेट ले ही जाते हैं, ये इनकी खासियत है, इनकी बॉलिंग अच्छी है यार। आर अलेक्जेंडर पिछले मैच में कोई विकेट नहीं, उससे पहले एक, उससे पहले दो। फिर आते हैं ईश्वरन, पिछले मैच में आठ रन दिए, कोई विकेट नहीं मिला, उससे पहले चार विकेट लेके गए थे, तो फिर से आपको ये खेलते हुए नजर तो जरूर आएंगे। पिच रिपोर्ट में आपको बता देता हूं, देखो ध्यान से सुनना, this ground has not been favourable for the batters in the past and the bowlers are expected to have an upper hand here. मतलब बॉलर्स का अपर हैंड रहेगा और यही अभी तक मैं टी एन पी एल में देखता हुआ आ रहा हूँ, बॉलर्स को ज़्यादा मदद है बैटिंग के मुकाबले। दोनों के बीच में पहली बार मैच होगा क्योंकि ये ट्रिची, रूबी ट्रिची वॉरियर्स होते थे, अब ट्रिची नाम बदल गया तो इनके बीच में कोई मैच हुआ नहीं है, मैं ये आपको बता रहा हूँ। की प्लेयर्स की बात करते हैं, देखो की प्लेयर्स जो है ना, विजय शंकर पहले बैटिंग करे चाहे सेकंड बैटिंग करे, रखना आज अपनी टीम में। देखना विजय शंकर के तरफ से आज स्कोर बढ़ा सकता है बल्ले से, पहले की प्लेयर। दूसरे साई किशोर, मैं मान के चल रहा हूँ दो विकेट साई किशोर के आज कम से कम रहने चाहिए, और अगर पहले बॉलिंग करी होगी तो दो या तीन भी है लेके जा सकते हैं। उसके बाद आते हैं एंथनी दास। दास साहब कुछ कर तो रहे नहीं है, लेकिन हमें सामने वाली टीम से भी इक्का दुक्का प्लेयर तो चाहिए ना, तो ट्रिची से हम एंथनी दास के लिए जा सकते हैं। पेरियासामी पहले बॉलिंग कर रही होगी ना अगर टीम ये आई ड्रीम, तो पेरियासामी को रखना, ये फिर से डेथ में विकेट लेके जाएगा। और भुवनेश्वरन के साथ रखना, जैसे भुवनेश्वरन, क्योंकि इस बंदे ने जो स्विंग कराई थी ना, अर्ली स्विंग मिला था, बाउंस मिला था, अगर पिच में हल्की सी भी फास्टर को मदद हुई तो ये और पेरियासामी काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर सकते हैं सामने वाली टीम के लिए। अब कैप्टन वाइस कैप्टन में तो भाई देखो विजय शंकर और साई किशोर से अच्छा कोई है ही नहीं सी वी सी ऑप्शन में, बहुत क्लियर कट बात है। फिर आते हैं भुवनेश्वरन, लेकिन जब फर्स्ट बॉलिंग कर रही हो, सेकंड बॉलिंग कर रही हो तो आप इनको ज़्यादा ट्राई मत करना कैप्टन में, फर्स्ट बॉलिंग में रखना। पेरियासामी को भी वी सी जब रखे जब ये टीम पहले बॉलिंग कर रही हो, उसके बाद नहीं। डैरिल फरारियो को रख सकते हो क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों दी जा रही है, सामने वाली टीम में थोड़े थोड़े लेफ्ट आके बैटिंग करती हैं तो फरारियो को यहाँ पे फायदा मिल जाएगा। और आर अलेक्जेंडर सिर्फ वो करे जिन पे पैसा फालतू है। अब चलते हैं, प्लेइंग इलेवन पता चल गई, my master eleven पे मैं खेल रहा हूँ, my master eleven पे मैं जीत रहा हूँ, तो आप भी मेरे साथ इस लीग में, इस जीतने वाली लीग में शामिल हो जाइए। अगर जीतेगा नहीं इंडिया तो आगे कैसे बढ़ेगा इंडिया, तो जीतना है तो मेड इन इंडिया ऐप पे खेलना है जो है my master eleven. आपको पता है ना, कोई फ्रॉड नहीं है, कोई ग्लिच नहीं है। आजकल बड़ा चल रहा था कि एक ऐसा ऐप है जिसे सब प्रमोट करते हैं और वो फ्रॉड और ग्लिच में था, था कि था, मानते हो कि नहीं? एकदम था ना। तो फिर खेलो ऐसी जगह जहां आपका पैसा सेफ हो, ना कि आप फंस जाओ। डाउनलोड करो my master eleven, description में मैंने लिंक डाला हुआ है। और अभी यहाँ पे एक बढ़िया ऑफर चल रही है। क्या ऑफर चल रही है? मान लो आप यहाँ पे सौ रुपये या सौ रुपये से ऊपर कुछ भी डालते हो तो आपको पाँच परसेंट रियल कैश मिलेगा। मान लो मैंने डाले एक करोड़ तो मुझे मिलेंगे एक करोड़ पाँच लाख। मजा नहीं आ जाएगा? ये लो जीरो फाइव कर देता हूँ इसको। आप भी यही चीज सोचो, मैं कह रहा हूँ आप हजार रुपये भी डाल रहे हो तो भी आपको पाँच परसेंट मिल रहा है। अपना फायदा उठाओ जितना ज्यादा उठा सकते हो। और आप एक और एक अच्छी चीज बताता हूँ, इसको हम दस बार यूज कर सकते हैं। मतलब दस हजार को अगर आप दस बार भी डालते हैं तो हर बार आपको पांच परसेंट रियल कैश मिलेगा। ये है ऑफर चौबीस जून से पच्चीस जून का, सैटरडे संडे, ये दो ही दिन आपके पास है, जितना फायदा उठा सकते हो उठा लो। अब हम लोग बना लेते हैं स्मॉल लीग की टीम बनाते हैं, क्या रहने वाली है आज के मैच में।
मैं आपको बता देता हूँ, आसान है यार ये वाला मैच, मतलब जीतने के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा हम इसमें कमा सकते हैं। देखो कीपर में हम तुषार रहेजा के लिए जाएंगे, के मनी भारती की बैटिंग इतनी खास नहीं है। वहीं गंगा श्रीधर राजू और किसके लिए जाए, किसके लिए, एन एस चतुर्वेद तो बेकार हो गया, फरारी और राधाकृष्णन तीनों बैट्समैन हमारे फिक्स। ऑलराउंडर में चलते हैं। अब आती है विजय शंकर की बारी। गॉडसन को ये नहीं खिलाएंगे, मुझे नहीं लगता खिलाएंगे क्योंकि पिछले मैच में भी बाहर कर दिया था। आर राजकुमार ये ठीक बैटिंग कर रहा है बंदा थोड़ा। अब हमें I T T के चार बंदे चाहिए, चौथा बंदा मैं आपको बताता हूँ कौन है, भुवनेश्वरन तो हमें चाहिए ही चाहिए। अब चलते हैं बॉलिंग में। नटराजन अगर खेला तो नटराजन हम ले लेंगे बाय डिफॉल्ट। अब इलेवेंथ प्लेयर की बात आएगी, वो मैं आपको बता देता हूँ, अभी बताऊंगा। आर साई किशोर हम रख रहे हैं और उसके साथ साथ के ईश्वरन का तो कुछ फ़ायदा मुझे लगता नहीं है, जाने देते हैं। पेरियासामी को मैं रखूँगा, सिलाम ब्रासन को मैं रख सकता हूँ बी वन वन से, तो ये थोड़ा एक एडवांटेज मिल जाएगा अगर हम बी वन वन से किसी को रखना चाहते हैं अपनी टीम में। आर अलेक्जेंडर को मैं नहीं रखूँगा। अब मेरे पास इनके कितने बॉलर हो गए, भुवनेश्वरन, पेरियासामी, साई किशोर, विजय शंकर। अब मैं जाऊंगा अजीत राम के लिए क्योंकि अजीत राम की परसेंटेज कम होगी और ये मेरे बढ़िया प्लेयर निकल के आएंगे, एस अजीत। ठीक है, ये हो जाती है पूरी टीम। अब एक चेंज कर लेना, सिलाम ब्रासन अगर नटराजन खेलता है तो सिलाम ब्रासन की जगह आप नटराजन को डाल देना या फिर आर राजकुमार की जगह डाल देना। आप आते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन पे। देखो कैप्टन वाइस कैप्टन में सबसे बेस्ट है विजय शंकर, साई किशोर, बस सी वी सी ने बना दो, कमा लो जितना कमाना है। यही मेरी टीम रहने वाली है। बाय चांस कोई चेंज भी हो, अगर एक परसेंट चेंज भी हो तो टेलीग्राम पे मैं आपको बता ही दूंगा, ज्वाइन आपने कर ही लिया होगा। और जिसने अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है जल्दी से सब्सक्राइब करें और वीडियो जरूर लाइक कर देना।